क्या हाल चल रहे हैं बिटकॉइन के क्रिप्टो बाजार के, बात करेंगे। और अड़तीस हज़ार का लेवल बिटकॉइन ने मेंटेन कर रखा है अभी मार्केट के अंदर। दिसंबर मंथ शुरू हो चुका है और ये दिसंबर मंथ कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट मंथ है, लास्ट एंड फाइनल मंथ है बहुत सारी क्रिप्टो के लिए। करो या मरो वाली सिचुएशन है इस मंथ। या तो पंप करना पड़ेगा अगर 2023 की कुछ अच्छी क्लोजिंग करनी है, या फिर नहीं करनी तो भैया फिर पूरा साल ऐसे ही गया मतलब, और जो कुछ होगा 2024 में होगा फिर। लेकिन अड़तीस हज़ार सात सौ पे मेंटेन है, चालीस से पैंतालीस या पचास हज़ार के लेवल भी बिटकॉइन इस मंथ दिखा सकता है और दिखने चाहिए। क्यों दिखने चाहिए? क्योंकि ज़रूरी है मार्केट के लिए ये लेवल दिखना। और बाकी जो क्रिप्टो लो लेवल पे ट्रेड कर रही हैं वो कभी भी जंप कर सकती हैं अगर बिटकॉइन थोड़ा और स्ट्रॉन्ग होता है। इसीलिए हम कह रहे हैं चालीस तो दिखेगा दिखेगा, थोड़ा सा टाइम ज़रूर लग रहा है, अभी नया मंथ शुरू ही हुआ है, लेकिन इस मंथ भी तीन से चार वीक हैं, तो तीन से चार हफ्ते, कल संडे है, वीकली क्लोजिंग मिलने वाली है, उसके बाद भी चार हफ्ते हैं। चार हफ्ते यानी चार कैंडल में से अगर एक दो कैंडल रेड भी हो जाती हैं, अगर एक कैंडल भी ऊपर चली जाती है तो पचास हज़ार का भी लेवल दिख सकता है बिटकॉइन का, क्योंकि यही आखिरी मंथ है और अच्छी रिटर्न देना है बिटकॉइन को, क्योंकि आ, जो हिस्ट्री रही है हाल्विंग से ईयर के पहले की वो अच्छी रही है, तो ये लास्ट मंथ अच्छा करना पड़ेगा अगर हिस्ट्री रिपीट करनी है तो। मतलब पचास हज़ार भी हिट हो सकता है, अड़तालीस हज़ार का ये लेवल अगर ब्रेक होता है तो पचास हज़ार दिखने में टाइम नहीं लगेगा। लेकिन क्या ऐसा हो पाएगा अगले चार हफ्ते में? बिल्कुल हो पाएगा, बिल्कुल। यहाँ पे सिचुएशन काफ़ी अच्छी है बिटकॉइन की, ठीक है, नो डाउट इस साल की जो स्टोरी अब तक रही है, पंद्रह सोलह हज़ार से उठ के हम सीधा आज की डेट में, लास्ट मंथ था दिसंबर का जब सोलह हज़ार चल रहे थे दो हज़ार बाईस में, आज अड़तीस हज़ार पे चल रहे हैं, तकरीबन तकरीबन प्राइस डबल है। और अभी भी चालीस से पचास हज़ार डॉलर तक की भी आप टारगेट लेके चल सकते हो बिटकॉइन के, ठीक है। गेम होगा, गेम से नहीं, ये नहीं कहेंगे कि गेम नहीं होगा, उसी गेम से आपको बचना है, अपना प्रॉफिट ढूंढना है, ठीक है, और तभी बड़ा जंप लगेगा जो बिटकॉइन को पचास हज़ार तक भी लेके जा सकता है। सबसे पहली अपडेट है shiba inu को लेके, seventy seven point seven seven billion है ना, Shib transferred by F T X exchange. और एफ टी एक्स और अल्मेडा ने कुछ टोकन्स ट्रांसफ़र किए थे, मॉर्निंग में हमने डिस्कस किया था, जिसमें से Seventy seven billion Shiba Inu भी थे, है ना। सात से आठ कॉइन यहाँ पे मूव किए हैं और शिबा इनु भी सेवेंटी सेवन बिलियन मूव होते हुए। नेक्स्ट हम बात करेंगे, बड़ी ही इंटरेस्टिंग स्टोरी रही है पर्ल की। पिछले कुछ दिनों से आप देखोगे यहाँ पे, ये वो दिन था, अगर मैं इस कैंडल को देखूं 27 नवंबर जब आता है डीलिस्टिंग का अपडेट। 7 दिसंबर को चार कॉइन डीलिस्ट होने वाले हैं, उसमें पर्ल भी है। जैसे ही डीलिस्टिंग का अनाउंसमेंट आता है Binance की तरफ से, बड़ी रेड कैंडल देखने को मिलती है। कुछ टाइम नीचे के लेवल दिखते हैं, ठीक है, और वापस एक बड़ी कैंडल दिखती है सिर्फ और सिर्फ अगर हम देखें 30 नवंबर को। जी हाँ, क्या ही यू टर्न लिया है और आज फिर से पंप कर रहा है अड़तीस परसेंट, क्योंकि 200 परसेंट तक ये उल्टा जंप हो गया है, ठीक है, फिर से, क्योंकि इतना ज़्यादा नीचे गिरा उतना ही यू टर्न भी ले लिया इस कॉइन ने। तो अच्छी खासी मूवमेंट, अच्छी खासी रैली पर्ल की देखने को मिली है। आज फिर से टॉप गेनर में चल रहा है। तो जैसा हम डिस्कस कर रहे हैं कि भैया आखिरी मंथ आ चुका है और बिटकॉइन स्पॉट ईटीएफ कहीं ना कहीं बहुत ज़रूरी है और जब तक अप्रूवल मिलेगा नहीं तब तक बात चलती रहेगी। लेकिन अगला महीना यानी नए साल का पहला महीना bitcoin ETF to be decided between January fifth to tenth. जी हाँ, पाँच से दस जनवरी यानी फर्स्ट और सेकंड वीक नए साल का, जनवरी मंथ का, वो कहीं ना कहीं बिट बिटकॉइन के लिए, Crypto Market के लिए अच्छा हो सकता है। एक अच्छी न्यूज़, एक अच्छी शुरुआत 2024 की, क्योंकि क्योंकि एक अच्छी शुरुआत अगर होती है तो बहुत बढ़िया है पूरे ईयर के लिए। तो बिटकॉइन ईटीएफ का अप्रूवल भैया जनवरी में ही चांसेस हैं, पाँच से दस जनवरी में ही कुछ ना कुछ हलचल, कुछ ना कुछ डिसाइड हो जाए और अप्रूवल या ग्रीन सिग्नल मिल जाए हमको पाँच से दस जनवरी के बीच में। नेक्स्ट अपडेट है वेल को लेके और एक मिस्टीरियस वॉलेट वेल ने, क्योंकि वेल के मूवमेंट कंटिन्यू मार्केट में चल रहे हैं। जब मार्केट इतनी अच्छी परफॉर्म कर रही हो तो वेल्स तो मूवमेंट करते ही हैं और करते रहेंगे continue. Just a few hour ago the whale withdrew a total of 32 million dollar worth of four different tokens. चार टोकन्स की विड्रॉ किया है इस कॉइन, इस वेल ने, वो भी 32 मिलियन डॉलर के हैं। 67,000 BNB हैं 15 मिलियन डॉलर के, 6,300 इथीरियम है इसके अंदर thirteen point two million dollar के। जहां एक तरफ 77 बिलियन शिबा इनु मूव किए गए एक वेल की तरफ से, दूसरी तरफ 230 बिलियन विड्रॉ किए हैं इसने शिबा इनु 1.9 मिलियन डॉलर के, और 200 मिलियन IUST coin है 1.8 मिलियन डॉलर के। तो ये मूवमेंट हुआ है, आ, ये कॉइन्स विड्रॉ किए गए हैं, चार कॉइन्स निकाले हैं इस वेल ने। नेक्स्ट अपडेट है इथीरियम को लेके। इथीरियम की अगर मैं टॉप टेन वॉलेट्स की बात करूं, वेल्स की बात करूं, टॉप टेन वेल्स, Now control 41 million Ethereum a new ATH. अपने ऑल टाइम हाई पे चल रही हैं ये टॉप 10 वेल्स। सिर्फ अगर मैं बात करूं ये टॉप 10 वेल्स 41 इथेरियम, 41 मिलियन इथेरियम होल्ड करती हैं और ये एक बहुत बड़ा और ह्यूज नंबर है कि 10 वेल्स अकेली इक्या-, इकतालीस मिलियन इथेरियम को होल्ड करती हैं। नेक्स्ट अपडेट है XRP रिपल को लेकर। Ripple XRP forecasted to rally 1500% to ten dollar. मतलब मार्केट में ये भी कयास लग रहे हैं, इस साल तो अब कुछ होगा नहीं, 2024 में हो सकता है XRP आपको ये लेवल दिखाए, क्योंकि ten dollar not a big deal, क्योंकि अच्छी मूवमेंट है मार्केट में, हलचल तेज है, वेल्स के अच्छे मूवमेंट हैं, एक डॉलर के करीब हम गए हैं। तो अगर टेन डॉलर दिख जाए 2024 में या 25 तक और भी ऊपर दिख जाए तो कोई डाउट नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग क्रिप्टो बन के उभरा है। जो केस चल रहा था, जो लॉ सूट था, उसमें विक्ट्री मिली है XRP को। पिछले एक महीने से Matic को लेके भी हलचल तेज है, Matic को ख़रीदा भी गया, अभी हमने डिस्कस किया है। बहुत सारी वेल्स खरीद रही हैं, एक्यूमुलेट कर रही हैं। How close is Matic to repeating its high historical price surge over 19,000%? 2021 के अगर मैं टॉप गेनर में ऑल्ट कॉइन देखता हूँ तो Binance पे आया था ऑलरेडी 2021 के बुल रन से पहले और अच्छा पंप हुआ था, 19,000% तक इसके प्राइस बढ़े थे। तो क्या दोबारा रिपीट हो सकता है? मे बी दोबारा रिपीट ना हो, क्यों? क्योंकि बार बार रिपीट हो जाए ऐसा चांसेस बहुत कम है। लेकिन अभी भी पॉलीगॉन Matic एक अच्छी खासी सिचुएशन में है, अंडर आ, मतलब आ, आप कह सकते हो एक डॉलर की जो रेंज है, अंडर वैल्यू है और कहीं ना कहीं ज़्यादा बड़ा प्राइस नहीं है अभी Matic का, वो लेवल हिट हो सकते हैं। तो मे बी अगले बुल रन में ज़्यादा कुछ ना हो पाए, ठीक है, होने को हो भी सकता है, लेकिन थोड़ा मार्केट का सिनेरियो भी डिपेंड करता है कि बार बार एक ही कॉइन हर बुल रन में चमकता रहे, ऐसा भी शायद पॉसिबल ना हो। बाकी टाइम बताएगा Matic के साथ क्या होगा, ये वाले लेवल दोबारा दिखेंगे या नहीं दिखेंगे। और लास्ट एंड फाइनल अपडेट है कैस्पा को लेके। कैस्पा मार्केट का अभी recently new all time high लगाने वाला कॉइन है। Why Kaspa will still spike over 600% to reach one dollar in 2024। अभी इतनी जल्दी नया हाई लगा दिया तो कह कुछ कह नहीं सकते कि दो साल आगे कैसे निकलेंगे, है ना। 600% का राइज होगा या और ज़्यादा बढ़ेगा, लेकिन हाँ प्राइस बढ़ ज़रूर सकता है, क्योंकि जब मार्केट में अच्छा बुल रन चल रहा होगा तो ये भी थोड़ा अच्छी और परफॉर्मेंस दे सकता है। हो सकता है अभी और हाई लगे, लेकिन उससे पहले गेम भी हो सकते हैं, वो तो टाइम बताएगा कितना हाई लगेगा। लेकिन हाँ ऑलरेडी नया हाई लगा चुका है कैस्पा। तो बाकी जो अपडेट रहेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। और किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।